अगर आप इस चैनल पर नहीं है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको लेटिस्ट वीडियो की अपडेट्स टाइम से मिलती रहें हेलो दोस्तों स्वागत है आप सब का डिकोडिंग फिजिकल एजुकेशन चैनल पर और इस नई वीडियो में जिसमें हम फिजिकल एजुकेशन एं स्पोर्स रिलेटेड जितने भी वेकैंसी आउट हुई है जैसे वह पार्ट टाइम की हो या पर्मिनेंट वेकैंसी हो वह हम अप सब भी कुछ इस वीडियो में डिक्कीस करेंगे और देखेंगे आप इसमें अप्लाई कर कैसे सकते हैं तो यह जो वेकैंसी है यह नौइडा की वेकैंसी है तिली पपलिक स्कूल के तरफ से जारी की गई है डेली पब्लिक स्कूल सेक्टर 122 नौइडा वैकैंसीज ड वो इन फॉर्म्स को भर सकते हैं अब चलिए देखते हैं कि पोस्ट क्या-क्या जारी की गई है जिसमें आप फॉर्म्स भरेंगे तो ऐसे तो बहुत सारी वेकेंसी आउट हुई हैं लेकिन हम जो सब्जेक्ट के बारे में देस्स करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं पी आटी के पोस्ट पर फिजिकल एजुकेशन टीचर की वेकेंसी है और साती साथ पार्ट ताइम कोचेस की भी वेकेंसी है तो जो बच्चे इंट्रेस्टेड हैं वो चाहते हैं जाली पब्लिक स्कूल में एजाप फिजिकल एजुकेशन टीचर जोइन करना चाहते हैं और पर्ट ताइम कोचेस जोइन करना चाहते हैं वो इन पॉर्म को भर सकते हैं सारे डीटेल स्कूल के वेब साइट पर एवेलेबल हैं आपको आज से 10 दिन के अंदर ये लिंक पर जाकर अपना form भर देना है और स्कूल का वेबसाइट जो है वो है dps122noida.com और जितने भी shortlisted candidates होंगे उनको interview के लिए बुला जाएगा अभी हम साइट पर भी जाकर देखेंगे कि क्या-क्या आप किस तरह से उन forms को भर सकते हैं qualifications क्या-क्या चाहिए और क्या-क्या essential details है जो आपको help करेगा इन forms को भरने के लिए तो हम आ गए हैं Delhi Public School Noida की official website पर जहां पर यह जो इनका page है यह है पर यहां पर आप सारे details देख पाएंगे सारी वही चीजे हैं जो हमने discuss की है यहां पर आप देख सकते हैं PRT physical education का वेकेंसी है जिसमें graduates in forms को भर सकते हैं जिनके पार DPE है या फिर BPE है DPE और BPE graduates को ही ले रहे हैं NIS से अगर आपके पास sports coaching का अगर आपके पास certificate है football, basketball, athletics and table tennis में और साथी साथ आपके वास तीन साल का minimum experience है तब आप स्कूल को जोइन कर सकते हैं as a PRT physical education teacher और जो बच्चे इंट्रेस्टेटेड है as a part-time coach जोइन करना चाहते हैं in schools में तो उनके पास भी same qualification होनी चाहिए graduate from a recognized university with DPE और BPE certified from NIS as coach in football, basketball, athletics, table tennis अगर आपके पास NIS से coaching का certificate है तो आप इसमें जोइन कर सकते हैं और इसमें भी तीन साल का experience वो मांग रहे हैं तो यह है qualification की बार जो हमने discuss की है अब आप देख सकते हैं यहाँ पर दो process में आप फॉर्म को अपना फिल कर सकते हैं online भी offline भी online forms available है इस website पर ही आप यहीं से proceed for online application अगर आप click करते हैं तो आपको online application के तरफ data एक कर दिया जाएगा forms can be filled online on the website with registration fee आपको 200 रुपए का registration fee देना है और आपको print out लेना है application form जो आप भरेंगे last में आपका एक application form जनरेट होगा जिसमें आपके सारी details होगे जो आप receipt भरेंगे 200 रुपए का उसका receipt भी जनरेट होगा और आपको उसको submit कर देना है school के guard को ज अगर आप शॉट लिस्त होते हैं तो आपको बिलाया जाएगा पॉदी इंट्री नेक्स जो प्रोसेस है वो है offline का इस website से forms को download करना है 200 रुपए का ड्राफ्ट बनाना है फिर वही same process आपको gate number 2 पर जाके DPS sector 122 NOIDA के guard को आपको दे देना है तो मेरा suggestion यही रहेगा offline process पर न पर प्रोसीड करेंगे यह ऐसे आपका online application form generate होगा जिसमें आप अपना photo और जो भी details वो मांग रहे हैं सब आप इसमें fill up करेंगे और इसको print out लेके आप school में जाकर guard को दे देंगे offline में भी आपको अपना complete application form जो school का security guard है उसको जाकर देना है और online में भी आप इसको print out इसको कही mail या post नहीं करना है आपको सब कुछ fill up करना है और school में जाकर जमा करना है यही बस इतना ही process है Delhi Public School Noida की vacancies का जिसमें आप as a PRT physical education teacher and part-time coaches join करेंगे इस school में Delhi Public School Noida में तो I hope मैंने Delhi Public School Noida की जो vacancy थी physical education and sports के field में जितने भी information थी मैंने आपको दे दी है अगर फिर भी कोई भी क्वेडी होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पूच सकते हैं इंस्टाग्राम पर पूच सकते हैं इंस्टाग्राम का जो आईडी है वह मैं आपको description box में दे दूना आप वहां से मुझे DM कर सकते हैं इंस्टाग्राम कर मैं आपको जल से जल आपके doubt clear करने का कर सकते हैं इंस्टाग्राम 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 कर सकते हैं इंस्टाग्राम